कितनी प्यारी हमारी ऐसक्रीम बन कर तयार हो चुकी हैं इस तरह से आप भी ट्रैक करें आप इसक्रीम बन हैं था की बच्चों को खिलाए गर्मी का समय है आम किसको पसद 1795 सब ब आते हैं आम और रही है कुछी मिन्तों में देखें बिढ़े बना बर्फ के इस वदनी ना इस पर कोई बरफ की लेयर है नेक्ट श्टेप शुरू करते हैं यह मैंने एक किलो दूद लिया है हम इससे आइस क्रीम बनाएंगे कि एक उबालर तक हम इसे उबालेंगे इसको हमके माच पर पकान पड़कय't हम इसमें ना मिल्क पॉड्ड का यूश्क कर एंगे ना ही कष्टरड का मैंने इसमें मैदा यूश्क करणागी जिससे कि हमारा दूद की तो इसलिए मैंने इस दूद लिया है ठंडे तुछ से थोड़ा सा मैंसे चला कर इसको मिक्स कर लूँगी इससे अच्छा सा गोल बना के हम त्यार कर लेंगे इस तरीकी से ट्राइब करें बहुत अच्छी आस्क्रीम बनकर आपकी तयार होगी चैनल को सब्सक्राइब करें आपको इस तरीकी की डिश मिलती रहेंगी रेसिपी बढ़िया बढ़िया यह देखें हमारा बढ़िया सा हमने गोल तयार कर लिया है इसमें लंस ना पढ़ें इस तरह से इसे अच्छी तरह से चला लें यह देखें परफेक्ट हमारा गोल तयार हो चुका है हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं दूद में हमारा उबाला चुका है अच्छी गैस का फिलेम हम बंद कर दिंगे तब हमने जो गोल बनाया था इसमें दीरे दीरे हम इसको डालेंगे और चलाते रहेंगे लगाता जिससे लंस ना पढ़े इस तरह से फ्रेंट्स हमने बंद कर दिया है इस तरह से आप भी बंद कर दें नहीं तो क्या कहते हैं लंस पड़ जाते हैं इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे अब हम गयस को ओन कर देते हैं देखे फ्रेंट्स हमारे लंस बिल्कुल नहीं पड़े हैं बिल्कुल बढ़िया हमारा दूद बनकर तयार हो गया है अब इसको कम हम आज पे इसको पकाएंगे जिससे की गाड़ा दूद हो जाए हमारा बैसे लगबग हमारा गाड़ा होने अब हम इसे पकने देते हैं थोड़ी देर देखे फ्रेंट्स हमारा यह लगबग पक चुकी है इसमें जो मैदा डाली थी हमने इसका कच्चापन निकल गया है काफी गाड़ा दूद होने लग गया है देखे इस तरीके हमें दूद होने लग गया है अब हम इसमें शुगर अब पकाएंगे चीनी हमारी मैल्ट हो जोगी है अब हम गयास को बंद कर देंगे और इसे थंडा होने के लिए रख देंगे जब तक हमारा दूद धंडा हो रहा है जब तक हम आम को छील कर इसकी कटिंग कर लेते हैं मैने दो आम लिए हैं आम के टुपड़े कर लिए हैं अब हम इसे जार में डालेंगे इनका बढ़िया सा पेष्ट बनाएंगे मैंने एक कटर ये मलाई ली है मलाई को हम इसमें ही डाल देंगे अब हम इन दोनों को ग्रैंड करेंगे इधी के ट्रेंड हमने ग्रैंड कर लिया है किता अच्छा पेश्ट इसका तयार हुआ है क्रीमी क्रीमी दूद्ध भी हमारे ठंडा हो चुका है देखिए इसमें कितनी थिकने सास चुकी है अब हम इसे बड़े जार में इसको भी ग्राइंड कर लेंगे कि लाव ऑजने 만पर कोगें दोद्ट गरिया है ऐसचीज हम इसे के अधर गरदेते हैं कितने बबूल से इसमें उठ रहे हैं हमें यही चाहिए था बिल्कुल बजार जैसी क्रीमी क्रीमी हमारी एसक्रीम बंद कर तयार है इसको हम ठेंडा करके खाएंगे इस तरह की मैंने इस पर फॉलो तीन लगा दी है जिसे की हमारी बरफ की लेयर इसमें ना जमें लेट से हम इसे बंद कर देंगे मेरे पास यह एसक्रीम की डिपी थी हमारा पेश्ट बच गया तो हम इसमें डाल देंगे और इनमें भी जमाएंगे बिल्कुल बजार जैसी लगेगी फ्रेंड्स आप जरू ट्राय करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें अब हम इसे रख देंगे आठ गंटे के लिए छंटा होने के लिए देखें फ्रेंड्स हमारी आस्क्रीम जम चुकी है यह देखिए कितना अच्छा है इसमें टेक्स्चर आ रहा है देखें आठ गंटे हो चुके हैं अब हमारी आस्क्रीम जम चुकी है यह देखिए नबर फैस पर कितनी अच्छी हमारी लेर आई है यह देखिए कोई कह देगा यह दूद्स से जमी है यह देखिए अब इसको आप पांच मिन के लिए पानी में भी रख के निकाल सकते हैं जीप करके देखिए हमें से इस तरह से निकाल लेंगे इसको यह देखिए कितनी बड़िया हमारी आजकी में जम के त्यार हुई है अब हम इसको बदाम पिस्ते से इसको डेकुरेट कर देखिए यह देखिए अब हम इसके पीस कर लेंगे यह देखिए कितनी अच्छी हमारी आजकी म तयार हुई है इस तरह से आप भी आजकी म जमाएं विडियो अच्छी लगे तेस लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें झाल